जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आज तड़के तड़के ही ये बात निकलकर सामने आई कि पंजाब के moga से अमृतपाल को गिरफ्तार किया गया है। अमृतपाल गिरफ्तारी के समय पर पूरा का पूरा जो धार्मिक चोला होता है उसमें था, और अब जो अपडेट निकलकर सामने आ रही है उसमें ये बताया जा रहा है कि भाई वो अरेस्ट होने के पहले उसने एक प्रवचन भी दिया है वहाँ पर, और वहाँ पर अपने समर्थकों के साथ गिरफ्तारी देना चाहता था। हालांकि इसके पहले ही सब चीज़ें हो गई और परिवार पर दबाव भी एक बहुत बड़ा कारण बनकर निकलकर सामने आया है, जिसके कारण कि अमृतपाल ने सरेंडर किया है। दरअसल अभी कुछ ही दिनों पहले 20 अप्रैल की बात है, जब अमृतपाल की धर्मपत्नी विदेश लंदन जा रही थी, तब उसको एयरपोर्ट अथॉरिटी ने रोक लिया था। 3 घंटे तक लंबी पूछताछ के बाद ने उसके विदेश जाने के ऊपर रोक लगा दी गई थी। कहीं ना कहीं ये सभी चीज़ें कारण बन रही हैं कि भाई आखिर अमृतपाल के ऊपर दबाव इतना बन ही गया। अब जो और बातें निकलकर सामने आ रही हैं उसके बारे में आपको बता दूं। सबसे पहले तो भगौड़े amritpal singh को रविवार सुबह punjab police ने moga से अरेस्ट किया है। अमृतपाल को रोड़े गांव में एक गुरुद्वारे से गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तारी से पहले अमृतपाल गुरुद्वारे में उस समय प्रवचन दे रहा था। ये बात ध्यान देने वाली है, प्रवचन मतलब कि एक पूरा धार्मिक एंगल जो है यहाँ पर क्रिएट किया जा रहा था। वहाँ वो अपने समर्थकों की भीड़ के साथ ही सरेंडर करना चाह रहा था। उसे भटिंडा एयरपोर्ट से फ्लाइट के जरिए असम की डिब्रूगढ़ जेल ले जाया जा रहा है। मतलब अब असम उसको शिफ्ट किया जा रहा है, जहां पर कि ऑलरेडी वारिस पंजाब दे के और भी जो लोग थे वो सब के सब उसी जेल में रखे गए, पंजाब से अलग रखा गया। किसी भी प्रकार की मिस हैपनिंग को रोकने की यहाँ पर एक सरकार की तरफ से कोशिश चल रही है। अमृतपाल पर एनएसए के तहत केस दर्ज किया गया है। अच्छा, अमृतपाल जो था पिछले करीब करीब 36 दिनों से फरार भी चल रहा था, मतलब पुलिस जो है 36 दिनों से उसकी तलाश कर रही थी। तो उसने अपने एक समर्थक की रिहाई के लिए 23 फरवरी को पंजाब के अजनाला थाने पर हमला किया था और तब से ही वो पुलिस के रडार पर आ गया था और तब से ही लगातार उसकी काफ़ी ज़्यादा आलोचना भी चल रही थी। खालिस्तान मूवमेंट को लेकर, वारिस पंजाब के संगठन को लेकर काफ़ी आलोचनाओं का दौर समय चल रहा था। इसके अलावा 18 मार्च को पुलिस ने उसकी गिरफ्तारी के लिए घेराबंदी भी करी थी, लेकिन वो फरार हो गया। तो उसके काफ़ी सारे वीडियोस सामने आए थे और काफ़ी सारे समर्थक भी उस समय उसके वीडियोस बना बनाकर पब्लिश कर रहे थे कि किस तरीके से पब्लिक पुलिस जो है पीछे पड़ी हुई। आ, पुलिस ने ट्वीट करके लोगों से शांति बनाए रखने की अपील करी है, साथ ही ये भी कहा है किसी भी तरह की फेक न्यूज़ को शेयर ना करें। तो यहाँ पर एक बात ये पुलिस की तरफ से क्लियर कर दी गई है। और कई सारे इस समय वीडियोस जो हैं amritpal singh के वो वैसे भी सोशल मीडिया पर वायरल हो गए। amritpal singh ने हालांकि गिरफ्तारी के समय पर कहा है कि भाई गिरफ्तारी अंत नहीं है, शुरुआत है। अमृतपाल ने कहा कि ये जनरैल सिंह भिंडरावाले का जन्मस्थान है और उसी जगह पर हम अपना काम बढ़ा रहे हैं, उसी जगह पर हम अपना काम को बढ़ा रहे हैं और एक अहम मोड़ पर खड़े भी हुए हैं। एक महीने से जो भी कुछ चल रहा है वो सभी लोगों ने देखा है। अमृतपाल के ये शब्द हैं।
आ, उसने कहा आगे कि अगर सिर्फ गिरफ्तारी की बात होती तो गिरफ्तारी के बहुत तरीके थे, हम बिल्कुल सहयोग करते, आ, दुनिया की कचहरी में हम दोषी हो सकते हैं। ये सब बातें उसने अपने प्रवचन में कही कि दुनिया की कचहरी में हम दोषी हो सकते हैं, सच्चे गुरु की कचहरी में नहीं। एक महीने बाद फैसला किया, इसी धरती पर लड़े हैं और लड़ेंगे, जो झूठे केस हैं उनका सामना करेंगे, गिरफ्तारी अंत नहीं है, शुरुआत है। यहाँ पर एक पूरा सिंपैथेटिक माहौल भी क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है अमृतपाल की तरफ से कि भाई जो समर्थक हैं उनको कन्विंस किया जा सके कि भाई यहाँ पर कुछ भी गलत नहीं चल रहा है। और एक तरह से ये भी हम कह सकते हैं सरकार की भी आलोचना यहाँ पर आ, आ, एक इनडायरेक्ट शब्दों में की जा रही है कि भाई हम गलत नहीं हैं, जबकि अजनाला थाने के ऊपर हमला करना इतने प्रशंसकों के साथ में ये वाकई में एक बड़ी बात थी। खैर आगे punjab police को आशंका थी कि भीड़ जमा कर किसी तरह का माहौल भी बिगड़ सकता है, इस वजह से अमृतसर के एसएसपी सतिंदर सिंह और punjab police इंटेलिजेंस के आईजी रविवार सुबह ही गांव रोडे के गुरुद्वारे में पहुंच गए। सादी वर्दी में पहुंची पुलिस ने सुबह ही अमृतपाल को गिरफ्तार कर लिया। अच्छा, इससे पहले 20 अप्रैल को अमृतपाल की एनआरआई पत्नी किरणदीप कौर को अमृतसर एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन अधिकारियों ने रोक लिया था। वो लंदन जा रही थी। श्री गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर किरणदीप से तीन घंटे तक पूछताछ चली थी। इसके बाद किरणदीप को छोड़ दिया गया था। इसके पहले एक खबर और ये निकलकर सामने आई थी कि तख्त पर सरेंडर करने से मना किया था, इसलिए गांव रोडे के गुरुद्वारे को अमृतपाल ने चुना है। दरअसल 14 अप्रैल को पूरा सरेंडर करना चाह रहा था, लेकिन उसकी शर्त थी कि वो भटिंडा के तलवंडी साबो स्थित तख्त श्री दमदमा साहिब आकर सरेंडर करेगा, ये उसकी शर्त थी। और जैसे ही इंटेलिजेंस और punjab police को इसकी भनक लगी तो उन्होंने अमृतपाल को दमदमा साहिब पहुंचने से रोकने के लिए पुलिस सुरक्षा और ज़्यादा कड़ी कर दी। हमने भी कुछ दिनों पहले देखा ही था किस तरीके से पुलिस एकदम से चाक चौबंद हो गई थी, जिसके बाद वो रोडे पहुंचा और वहां पुलिस ने उसको पकड़ लिया। अच्छा, भिंडरवाले के गांव की जो एक पूरा लिंक सामने आ रहा है वो भी समझ लीजिए कि रोडे गांव से पकड़ा गया है अमृतपाल और यहीं जनरल सिंह भिंडरवाले का भी जन्म हुआ था। इतना ही नहीं, अमृतपाल ने वारिस पंजाब दे का मुखी बनने के लिए यहीं पर दस्तारबंदी समारोह भी किया था। मतलब ये एक बहुत ही बड़ा अपडेट है जो कि punjab police के लिए निकलकर सामने, क्योंकि punjab police के ऊपर काफ़ी सवालिया निशान लग रहे थे कि आखिर अस्सी हज़ार पुलिसकर्मियों के बीच में कोई व्यक्ति आखिर किस तरीके से यहाँ से ऐसे निकल गया। भाई अब बताइए, amritpal singh ने अपनी शादी, जो उसकी शादी हुई थी उसको रिवर्स माइग्रेशन बताया था और कहीं ना कहीं ये रिवर्स माइग्रेशन ही उसके ऊपर सबसे बड़ा दबाव बनाने में सफल हुआ है। हालांकि एक तबके का ये भी कहना है कि परिवार से इसका कोई लेना देना नहीं है, amritpal singh जो था वो अपने मकसद के लिए ही लड़ रहा था, परिवार को लेकर उसके ऊपर कोई प्रेशर नहीं था, किसी भी तरह का नहीं था। लेकिन देखिए चीज़ें तो अब सामने धीरे धीरे ही सही लेकिन आती जा रही हैं और सीधे तौर पर हमको यही चीज़ें बताई जा रही हैं कि भाई परिवार का कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा प्रेशर था जो कि amritpal singh के सामने था। और भी कई सारी अपडेट जो निकल कर सामने आ रही वो भी मैं आपको तफ्तीश से बताता हूँ।
सबसे पहली चीज़ तो यही है कि भाई एक जो एक प्रवचन वाली बात आई है, उससे सीधे तौर पर लोगों को यही लग रहा है कि यार ये पूरा का पूरा एक माहौल बनाया जा रहा था। अमृतपाल का जो किरदार है उसको भी बड़ा इंटरेस्टिंग बताया जाता है कि भाई काफ़ी इंटरेस्टिंग किरदार है। वो एक आम नौजवान की तरह, और अचानक से अभी एक साल पहले वो दुबई से भारत आया और सडनली आप देखते हैं कि वो कैसे एक बहुत बड़े संगठन का मुखिया बन जाता है और लीड करने लगता है। अच्छा, फरारी के दौरान उसने जीन्स, टी शर्ट, जैकेट पहनकर घूम रहा था, लेकिन रविवार सुबह जब उसने सरेंडर किया तब वो एक बार फिर से सिख वेशभूषा में नजर आया। अमृतपाल ने कदम कदम पर धर्म को ढाल की तरह इस्तेमाल किया है, इस तरह की बातें भी अब चल रही हैं। दरअसल एनएसए जो लगा है वो एक काफ़ी कड़ा कानून है amritpal singh के ऊपर। ये amritpal singh को काफ़ी मुश्किलों में डालने वाला है। इसके अलावा जब तक वो फरार नहीं हुआ तब वो रोज़ आकर सिख धर्म की दुहाई देता था और चुनौती देता था। जब पुलिस ने धरपकड़ तेज़ करी तो वो फरार हो गया। बीच बीच में उसके उसने वीडियो डाले जिसमें वो धर्म की आड़ लेता रहा। पुलिस से बचने के लिए अमृतपाल ने धर्मा को खूंटी से टांग दिया था। बीच में उसकी कुछ लोगों के साथ बैठी हुई भी फोटो भी निकल कर सामने आई थी। पगड़ी वगैरह छोड़ दी है, जीन्स जैकेट पहनकर दिल्ली की सड़कों पर घूमता नजर आया था। मौका परस्त अमृतपाल के लिए अब अपनी जान बचाना प्राथमिकता हो गया था। जिस क्रांति की अलग जगह ने वो निकला था वो बहुत कहीं पीछे छूट गई थी और अमृतपाल के समर्थक भी कहीं ना कहीं सवाल उठाने लगे थे कि आप जिस मकसद के लिए लड़ रहे हो तो फिर आप इतना भागने की आपको क्या ज़रूरत है। रविवार को जब उसने अपनी पूरे सरेंडर किया था उसकी वेशभूषा के ऊपर भी कई लोग पॉइंट आउट कर रहे हैं। वापस से उसने दरअसल परंपरागत जो परिधान होता है सिखों का उसने वो पहन लिया था। उसे सरेंडर के लिए गुरुद्वारा जैसी पावन जगह को भी चुना, एक पवित्र जगह को चुना और कम्युनिटी में मैसेज देने की कोशिश करी कि भाई देखिए मैं अपनी जगह पर सही हूँ और मतलब जो मेरे साथ हो रहा है वो सही सही नहीं हो रहा है, गलत हो रहा है। बता दें कि अमृतपाल ने सरेंडर इसलिए किया क्योंकि उसकी पत्नी पर लगातार दबाव बढ़ाया जा रहा था। हालांकि इस बात को लगातार नकारा जा रहा है कि भाई पत्नी और परिवार वाला तो इतना मैटर नहीं था, यहाँ जो मेन मैटर था वो मेन मैटर यही था कि भाई मतलब आप देखिए कि किस तरीके से एकदम चौकसी बढ़ती जा रही थी, अमृतपाल के लिए मूवमेंट कर पाना मुश्किल होता जा रहा था। हाँ, अब यहाँ पर अमृतपाल के समर्थक ये भी कहेंगे कि भाई सरेंडर किया ही उसने इसलिए क्योंकि वो जानता था कि उसको नहीं पकड़ पा रही है पुलिस। तो पुलिस के ऊपर यहाँ पर एक ज़रूर थोड़ा सा मतलब मैटर को उलझाने वाली एक बात थोड़ी सी आई। हालांकि अब असम के डिब्रूगढ़ जेल उसको भेजा जा रहा है, केस उसके ऊपर चलेगा और कैसी क्या सुनवाई होती है उस बारे में भी हम लोग बात करेंगे। आ, मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। आ, आपका इस बारे में क्या कहना है comment करके ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।